क्या आपको पता है फ्रेंड्स कि अगर हम घी या तेल में रोटी को इस तरीके से तल देंगे और उससे बहुत ही ज़्यादा शानदार रेसिपी बनकर रेडी हो जाती है। तो अगर आपने इसे कभी भी ट्राई नहीं किया है तो एक बार ज़रूर ट्राई करना। इतनी गजब की रेसिपी बनती है कि बस मज़ा ही आ जाएगा। बाज़ार से इतने महंगे में लेकर आते हैं और घर पर कुछ ही टिप्स फॉलो करके आप इसे बहुत ही आसान तरीके से घर पर बना सकते हैं। एक बार बनाएंगे, हर बार बनाना चाहेंगे, क्योंकि जो भी खाएगा आपकी तारीफ़ किए बगैर रह ही नहीं सकता। तो मैं आप सभी से एक प्यारी सी रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर आज की रेसिपी आप सभी को पसंद आ जाए तो लाइक कर दीजिएगा और फैमिली फ्रेंड्स रिश्तेदारों के साथ में शेयर कर दीजिएगा। तो चलते हैं फ्रेंड्स, अपनी रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर तीन रोटी ले ली हैं। ये वही गेहूं की रोटी है जो कि हम लोग लंच डिनर में अक्सर ही खाते हैं। तो अगर घर में दो तीन रोटियां बच गई हैं तो उससे आप इस रेसिपी को बना सकते हैं। तो यहाँ पर आपको ये नहीं सोचना है कि मतलब अगर आपकी रात की बची हुई रोटी उससे ही बना सकते हैं। ये रोटी मैंने दोपहर में बनाई थी तो बस वही बची हुई हैं। मैं इसी से इस रेसिपी को बनाकर रेडी करूँगी। तो यहाँ पे मैंने तीन रोटियाँ ली हैं, पतली पतली साइज़ में है। आपके घर में अगर मोटी रोटी बनती है तो आप दो भी ले सकते हैं। गजब की शानदार रेसिपी बनेगी फ्रेंड्स, इसको ट्राई ज़रूर करना एक बार मेरे कहने पर। तो यहाँ पर देखिए रोटियाँ तो हमने निकाल ली हैं। अब ले लिया है एक कढ़ाई में घी। आप यहाँ पर घी या तेल मतलब रिफाइंड ऑयल, कोई हार्ड ऑयल मत लीजिएगा, जैसे कि मस्टर्ड ऑयल की जो स्मेल होती है बहुत ज़्यादा हार्ड होती है, तो वो बिल्कुल भी मत लीजिएगा। तेल को अच्छे से गर्म करेंगे और एक एक रोटी हमें इसमें डालते जाना है और बढ़िया सा क्रिस्पी होने तक इसे तल लेना है। गैस का फ्लेम यहाँ पे मीडियम रखिएगा। मीडियम फ्लेम पर बढ़िया सा क्रिस्पी होने तक आप इसे तल के रेडी करना है। अब मैंने यहाँ पे बोला है कि बची हुई रोटी से बनकर रेडी होगी, तो इसका मतलब ये नहीं फ्रेंड्स कि बची हुई रोटी का ही आप इंतज़ार करें, ऐसा भी नहीं है। अगर आपने ताज़ी रोटियां बनाई हैं उनसे भी आप इसे बनाकर रेडी कर सकते हैं। तो यहाँ पर बस ध्यान रखना है कि हमें जब इसको फ्राई करना है ना तो बढ़िया सा क्रिस्प आ जाना चाहिए, जलनी नहीं चाहिए। मतलब जब आप पूड़ी बनाते हो ना, कभी देखा होगा तो थोड़ी देर जब वो तेल में पड़ी रहती है तो बढ़िया सी क्रिस्पी हो जाती है। तो इसी तरीके से एक एक करके हम सभी रोटियों को फ्राई कर लेंगे। अब आप ये मत सोचने लगना कि इससे हम चूरमा बनाने वाले हैं या चूरमा लड्डू बनाने वाले हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है फ्रेंड्स। जो भी रेसिपी बनेगी बिल्कुल से यूनिक आपको मिलने वाली है और इस बात की तो गारंटी देती हूँ कि सभी को पसंद बहुत आएगी। इसको खाने के बाद ना कोई जज ही नहीं कर पाएगा कि आपने इसे रोटी से बनाया है, क्योंकि ये खाने में बिल्कुल से अलग, मतलब अभी तो मैं नहीं बताऊँगी, वीडियो को पूरा देखिएगा उसके बाद ही बताऊँगी कि कैसा इसका टेस्ट आता है। तो मैंने यहाँ पर तीनों रोटियों को अच्छे से फ्राई कर लिया है और इनका कलर देखकर आपको समझ में आ रहा होगा बिल्कुल पापड़ जैसी हो गई हैं, मतलब कि एकदम से क्रिस्पी हो गई हैं। और जब ये थोड़ी सी ठंडी हो जाए ना तो आप इसे इस तरीके से पीसेस में तोड़ लेना। अब तो आपके मन में आ रहा होगा पक्का आप चूरमा ही बनाने वाले हो। नहीं फ्रेंड्स, मैं चूरमा नहीं बनाऊंगी, मैं इसका बिल्कुल डिफरेंट सी रेसिपी बना रही हूँ, तो इसका मतलब इसका टेस्ट भी बिल्कुल डिफरेंट आने वाला है। तो इनको इसी तरीके से छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ के रेडी कर लेंगे।
तो यहाँ पर देखिए सभी हमने रोटी के पीसेस कर लिए हैं। अब हमें एक मिक्सी का जार लेना है और ये सभी रोटी के टुकड़ों को उसमें ट्रांसफ़र कर लेना है। इसी के साथ ही इसका बढ़िया सा टेस्ट लाने के लिए मैंने आधा कप के लगभग डेसिकेटेड कोकोनट लिया है, मतलब कि आधा कप से थोड़ा सा कम है। आपके पास आधा कप है तो आप डाल दीजिएगा, मेरा ख़त्म हो गया था। और इसको अच्छे से हमने ग्राइंड कर लिया है बिना कुछ डाले, बस हमें अच्छे से ग्राइंड करना है, बारीक पाउडर जैसा बनकर ये रेडी हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ ये सूजी जैसे नहीं हम लोग भून के रेडी करते हैं, उस तरीके से बनकर रेडी हो गया है। इस तरीके से डेसिकेटेड कोकोनट को रोटी के साथ में पीसेंगे तो बहुत ही अच्छे से सभी चीज़ें आपस में एक दूसरे में मिक्स हो जाती हैं। तो यहाँ पर देखिए बहुत ही अच्छा सा ये पाउडर बनकर रेडी हो गया है। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आपके पास डेसिकेटेड कोकोनट नहीं है तो जो सूखा नारियल होता है, गोला होता है, उसको कद्दूकस करके आप इसमें पीस सकते हैं, तो उससे भी बिल्कुल यही मतलब टेक्सचर आएगा और रेसिपी हमारी बिल्कुल शानदार बनेगी। तो यहाँ पर अब हमने रख ली है एक कढ़ाई, मतलब कि मोटे तले की कढ़ाई लीजिएगा और इसमें डाल देंगे वन फोर्थ कप चीनी। अभी ज़्यादा चीनी का हम यूज़ नहीं कर रहे हैं, गैस का फ्लेम ऑन कर दिया है मीडियम फ्लेम पर और हमें चीनी को थोड़ा सा फैला के डालना है जैसे कि मैंने डाला है। और थोड़ी देर में ही आप देखेंगे चीनी मेल्ट होना स्टार्ट हो गई, इसमें हम पानी वगैरह कुछ भी ऐड नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, आपके पास अगर नॉन स्टिक पैन है तब तो बहुत अच्छी बात है, अगर नॉर्मल पैन है तो थोड़ा सा क्या है चिपकेगा और आपको ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत पड़ जाएगी। तो यहाँ पर थोड़ी थोड़ी मतलब थोड़ी देर में आप देखेंगे कि चीनी मेल्ट होना स्टार्ट हो रही है, मतलब कि कैरमलाइज होना स्टार्ट हो गई है। तो बस अपनी जो स्पैचुला है थोड़ा थोड़ा बीच में घुमाते जाएंगे कि इससे मतलब कहीं ये लग ना जाए, जल ना जाए, क्योंकि कैरमल जो टेस्ट आता है वो तो बहुत अच्छा होता है, लेकिन अगर वो ज़रा सा भी जल गया ना तो कड़वा टेस्ट दे देता है, पूरी रेसिपी बेकार हो जाती है। तो यहाँ पर गैस का फ्लेम स्लो टू मीडियम करते हुए इसको पकाइएगा, हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी मत करिएगा, क्योंकि एकदम से अगर कैरमलाइज होना स्टार्ट हो गई ना तो फिर वो बर्निंग वाला फ्लेवर आ जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं चीनी का जो कलर है हल्का हल्का चेंज होना स्टार्ट हो गया है। देखिए हल्का सा येलोइश हो रहा है ना, बस ऐसा ही चाहिए कुछ, मतलब हल्का सा लाइट येलो कलर का हो जाए, बस वैसा चाहिए मुझे इस रेसिपी के लिए। अगर आपको अपनी जो रेसिपी है थोड़ी सी डार्क कलर में चाहिए तो थोड़ा सा आप इसको और डार्क कर सकते हैं, है ना, जैसे कि हल्का लाइट गोल्डन ब्राउन कलर जो होता है ना, बस वैसा कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बढ़िया सा कलर आ गया है, लाइट येलो कलर का ये दिख रहा है ना कुछ कुछ। और जो चीनी है वो पूरी तरीके से प्रॉपर मेल्ट नहीं हुई है, तो पूरा मेल्ट करने का हमें इंतज़ार भी नहीं करना है, क्योंकि अगर हम इंतज़ार करेंगे तो ये डार्क हो जाएगा। तो बस इस केस में हमने ले लिया है मिल्क। तो ये नॉर्मल टेम्परेचर पे पहले से बॉइल्ड मिल्क है। दो कप यहाँ पर हमें मिल्क यूज़ करना है।
एक कप मिल्क डालकर हम इस तरीके से अगर हिलाएंगे तो आप नीचे देखेंगे सतह पे पूरी चीनी जो थी वो जम गई है एक पपड़ी की लेयर में। तो कोई बात नहीं फ्रेंड्स, हमें यहाँ पर टोटल मिला के दो कप दूध का यूज़ करना है और यहाँ पर हमें बिल्कुल गैस का फ्लेम स्लो कर देना है। थोड़ा थोड़ा मिक्स करते जाएंगे और स्लो फ्लेम पर आप थोड़ी देर में ही देखेंगे कि नीचे से जो चीनी थी वो पूरी तरीके से अपने आप मेल्ट हो गई है। बीच बीच में स्पैचुला घुमा दीजिएगा बस, और ज़्यादा कुछ नहीं करना है, नीचे से बिल्कुल भी लगने वाला नहीं है क्योंकि हमने यहाँ पे नॉन स्टिक पैन का यूज़ किया है। दूध में अच्छा सा एक बॉईल आ गया है और यहाँ पर चीनी कैरमलाइज होने की वजह से दूध का कलर भी चेंज हो गया है। तो बस हल्का लाइट सा जो ये कलर आएगा ना बहुत प्यारा लगेगा। और यहाँ पर हमें और भी बढ़िया सा फ्लेवर देने के लिए आधा लेमन मतलब आधा नींबू का जूस लिया है, इसको हम डाल देंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल से स्लो रखिएगा और जब हम नींबू इसमें डालेंगे ना तो आप देखेंगे हल्का हल्का मतलब इसमें थक्के बनना स्टार्ट हो गए हैं, बिल्कुल से फटेगा नहीं, इस बात की चिंता मत करिएगा कि दूध हमारा बिल्कुल से फट जाएगा। तो यहाँ पर मैंने नींबू के जूस का यूज़ किया है, आप चाहें तो यहाँ पर दो चम्मच दही का भी यूज़ कर सकते हैं। और बस इसी तरीके से अच्छे से मिक्स करेंगे और गैस का फ्लेम फिर से मैं मीडियम कर दूँगी। जब हमने नींबू ऐड किया था ना उस टाइम पे हमने बिल्कुल से स्लो कर दिया था और बस अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे। थोड़ा थोड़ा इसमें जैसे छेना नहीं फट जाता है उस तरीके से हो जाएगा और थोड़ा सा दूध रहेगा। तो उसके साथ में जब आप इस दूध को गाढ़ा करेंगे और जो भी हम रेसिपी बनाएंगे बहुत ही गजब की बनेगी। तो यहाँ पर फटाफट से पहले हम इसे गाढ़ा कर लेते हैं। तो यहाँ पर दूध पकते पकते अपनी क्वांटिटी का आधा हो गया, मतलब कि एक कप के लगभग दूध यहाँ पर बचा हुआ है। अब हमने जो रोटी को पीस कर रेडी किया था इस तरीके से इसमें ऐड करते जाएंगे और स्पैचुला से मिक्स करते जाएंगे। एक साथ पूरा मिक्सचर मत डालिएगा, थोड़ा-थोड़ा इसमें डालते जाएंगे और इसे मिक्स करेंगे तो बहुत ही आराम से ये अच्छे से बिना लम्स का रेडी हो जाएगा। और जैसे ही आप इसमें पूरा मिक्सचर डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे ना तो आप देखेंगे फटाफट से गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया है, एकदम से जैसे मावा होता है ना उस फॉर्म में हो जाएगा। तो स्पैचुला से थोड़ा सा प्रेस करते हुए आप इसको मिक्स करिएगा। अब यहाँ पर रोटी का फ्लेवर ना आए उसके लिए आप यहाँ पर कुछ भी मतलब जो भी आपको फ्लेवर पसंद है वो ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पर आधा चम्मच इलायची का पाउडर ऐड कर रही हूँ, आप चाहें तो वनीला एसेंस भी ऐड कर सकते हैं। वैसे हमने यहाँ पर कोकोनट ऐड किया है तो रोटी का जो टेस्ट है ना वो दब जाएगा, बिल्कुल भी नहीं समझ में आएगा कि आपने यहाँ पर रोटी का यूज़ किया है। अब ये देख सकते हैं कितना बढ़िया सा थिक हो गया है, एकदम से दानेदार सा इसका टेक्सचर कुछ बनकर रेडी हुआ है। तो लास्ट में जब ये थिक हो जाएगा आधा कप हमें यहाँ पर चीनी डाल देनी है और ये काम आपको एकदम से लास्ट में करना है जब ये बिल्कुल से थिक होकर रेडी हो जाएगा। इससे क्या होगा कि जो चीनी है बहुत ही अच्छा सा साइन लेकर आएगी इसमें, तो इसीलिए हमने चीनी को स्टार्टिंग में ऐड नहीं किया है, इस टाइम पे ऐड करेंगे तो बहुत अच्छा सा इसमें कलर आएगा, साइन आ जाएगा। और यहाँ पर आपने नोटिस किया होगा हमने घी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं किया है।
बिना घी बिना चाशनी की ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा शानदार बनेगी। और मैं यहाँ पर एक छोटा सा टिप्स और दे देती हूँ आपको। अगर आप कभी भी कोई मीठा बना रहे हो, जैसे कि हलवा बना रहे हैं या लड्डू बना रहे हैं और चीनी डालना है डायरेक्ट आपको, तो लास्ट में ही डालिएगा। इससे क्या होगा, घी की क्वांटिटी कम लगती है और जो भी हम हलवा हलवा बनाते हैं ना, उसमें क्या होता है, कलर बहुत अच्छा आता है, साइन अच्छा रहता है, मॉइस्ट रहता है, एकदम से जूसी रहता है। तो ये तो मैंने एक छोटी सी आपको टिप्स दे दी है, अगर आपको कभी इसको ट्राई करना है तो आप ट्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए चीनी बढ़िया से मेल्ट हो गई है और ये देखिए टेक्सचर कितना शाइनी सा दिख रहा है। लग रहा है ना कि हमने इसमें घी ऐड किया है, बट नहीं, इसमें घी तो ऐड ही नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी बिल्कुल से जूसी बनकर रेडी हुआ है। अब चलते हैं इसको थोड़ा सा ट्राई करते हैं कि कैसे आप चेक करेंगे। थोड़ा सा पोर्शन लीजिएगा, इस तरीके से गोली बना के देखिएगा, हाथ में बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है। बहुत गर्म लग रही है फ्रेंड्स, थोड़ा संभाल के करिएगा, मेरे हाथ में गर्म लग रहा था इस टाइम पे, तो आप लोग भी थोड़ा सा संभाल के चेक कर लेना, हाथ में चिपकना नहीं चाहिए। तो इसका मतलब है कि ये हमारा मिक्सचर बनकर रेडी है और पैन में ये चिपक नहीं रहा है। अब इसको सेट करने के लिए मैंने यहाँ पे बर्फ़ी जमाने वाली ट्रे ले ली है, उसके ऊपर से बटर पेपर लगाया है, थोड़ा सा घी डाल दिया है और इस तरीके से इसको ग्रीस कर देंगे। बस एक दो बूंद आपको घी के चाहिए, अच्छे से ग्रीस कर दीजिएगा। और वैसे आप इसे ना किसी प्लेट में भी जमा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, बहुत ही अच्छे से सेट हो जाता है। पूरा का पूरा मिक्सचर हमें इसमें इस तरीके से ट्रांसफ़र कर देना है। अब यहाँ पर आती है बात कि आपको कैसे पीसेस चाहिए, उस हिसाब से आप इसको सेट कर सकते हैं। किसी को थोड़े से मोटे बर्फ़ी के पीसेस अच्छे लगते हैं, किसी को पतले अच्छे लगते हैं, तो अपनी स्वेच्छा अनुसार आपको जैसा पसंद है आप उस तरीके से इसे सेट कर सकते हैं। मैं आज इसको थोड़ा सा अलग शेप देने वाली हूँ, इसलिए आप देख रहे होंगे कि मैं इसे सेंटर में सेट कर रही हूँ, बिल्कुल से साइड में नहीं लगा रही हूँ, एकदम सेंटर में ही इसे सेट करूँगी। स्पैचुला से थोड़ी सी फिनिशिंग दे दी है, सेट कर दिया है। वैसे तो ज़्यादा फिनिशिंग देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो चीज़ अभी बनकर रेडी होगी ना वो थोड़ा सा बिना फिनिशिंग का ही अच्छा लगता है। तो यहाँ पर सेंटर में मैंने इसको कर दिया है और इसे तीन चार घंटे के लिए आप इसी तरीके से छोड़ दीजिएगा। ज़्यादा जल्दी है तो आप फ्रिज में रख सकते हैं एक घंटे के लिए। तो यहाँ पर देखिए बिल्कुल से अच्छे सेट हो गई, हाथ में बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है। यहाँ पर बटर पेपर का काम सिर्फ इतना होता है कि हम जिस भी स्वीट को जमाते हैं ना वो बहुत ही आराम से डिमोल्ड कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए अच्छे से सेट हो गया तो बटर पेपर भी आराम से निकल गया है और हमने जिस प्लेट पे इसको जमाया था उसके बैक साइड में रख लेंगे। इससे क्या होगा, काटने में पीसेस बहुत ही आसानी होती है। तो यहाँ पर जो स्टार्टिंग का पीस है उसे काट के निकाल देते हैं और इसका टेक्सचर देख सकते हैं कितना बढ़िया आया है। तो बस आप इसे छोटे बड़े जैसे ही पीस चाहिए आप उस तरीके से कट कर सकते हैं। मैं आज इसे लंबे लंबे पीसेस में कट कर रही हूँ, मतलब कि जो रेक्टेंगल शेप में इसे कट करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कितने सॉफ्ट पीसेस हैं। काटने से ही पता चल रहा होगा कि एकदम से सॉफ्ट है, मुंह में घुल जाने जैसे पीसेस बनकर रेडी हुए हैं। और नाइफ़ को बीच-बीच में इस तरह से क्लीन कर लीजिएगा अगर गंदी हो गई है, जिससे क्या है हमारे पीसेस बहुत ही अच्छे से कट कर रेडी होंगे। अब मैं यहाँ पर आपको एक पीस उठा के दिखा रही हूँ। इसका टेक्सचर देखिए, बिल्कुल से दानेदार है। आप किसी को खिलाएंगे यकीन मानिए उन्हें समझ ही नहीं आएगा कि आपने इसे रोटी से बनाया है। कोई कहेगा kalakand जैसा लग रहा है, किसी को ये मूंग दाल का बर्फ़ी लगेगी। मतलब इतनी गजब की टेस्ट में है कि अब मैं इसकी क्या ही तारीफ़ करूँ। आप लोग इसे एक बार ज़रूर बनाइएगा और जब भी बनाइएगा अपना जो कमेंट है मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा कि आपके घर में सबको कैसी लगी। इसकी गार्निशिंग मैं कर रही हूँ बारीक कटे हुए पिस्ते से। और ये देखिए, तो मैंने इसे थोड़ा सा बड़े पीसेस में कट किया, आप स्क्वायर पीसेस में भी कट कर सकते हैं। अब मैं आपसे बस इतना ही कह सकती हूँ कि इस रेसिपी को एक बार ट्राई करना तो बनता है। और मैं यहाँ पर एक पीस आपको तोड़ के दिखाना चाहती हूँ कितनी ज़्यादा सॉफ्ट बनी, बिल्कुल से जैसे ना आप मुंह में रखेंगे और घुल जाएगी, इस टाइप की बर्फ़ी है। ये देखिए, तोड़ने से ही पता चल रहा है ना एकदम से जूसी है ना, हमने इसमें घी यूज़ किया है, लेकिन फिर भी इसका टेक्सचर कितना शानदार आया है। उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी आप सभी को पसंद ज़रूर आई होगी। पसंद आई है फ्रेंड्स तो लाइक करिएगा, फैमिली फ्रेंड्स और रिश्तेदारों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। और जो लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। इसी तरह की आसान और यूनिक रेसिपी देखने के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा,
जिससे मैं जो भी डेली वीडियोज़ अपलोड करती हूँ उसकी नोटिफिकेशन आप सभी को फटाफट से मिल जाए। आप लोग बनाइए, एंजॉय करिए। मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए। Bye bye, take care.